हाईलो फ्रेंड्स गुड विनिंग स्वागत है आप सबका स्योक रुपा कलासेज पर दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग SSC MTS के कटाफ हुआ सेफ स्कोर को लेकर दोस्तों ताकि हम मेरे प्रिपेशन में कची समझ हो सके कि इसका दोस्तों कटाफ कैसा होता है स्टेट वाइज कटाफ कैसे देखा जाता है वह दोस्तों प्रिपियस एर में कटाफ क्या आए होते इस बार कटाफ क्या आने के संभाव ना हो सकती है तो चले दोस्तों ज्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी पच्छों को समझना शुरू करते हैं दोस्तों इस बार जो vacancy आई हुए है वह है दोस्तों SSC MTS वह हवलदार एकजाम 2030 जिसमें दोस्तों टोटल पोस्ट है 12,530 एक अच्छी खासी पोस्ट है दोस्तों आप लोगों के लिए एक अच्छी खासी opportunity है उम्मीद करते हैं कि आप लोग फार्म डालके एक अच्छी preparation में लगे होंगे जिसमें दोस्तों तरह के पाद हैं दोस्तों एक MTS का एक हवलदार का है 11,994 दोस्तों पोस्ट MTS के थे वह हवलदार के 529 थे तोटल पोस्त है 12,530 इन सभी चुचों को देखना समझना आवाज सेके दोस्तों ताकि एक अच्छी कटाप हम लोग समझ सकें सैच्छी की योगता जो 10 माई गई थी तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोग ने फार्म डालके अपने एक अच्छी preparation में लगे होंगे अब चले दोस्तों हम लोग कटाप को समझना सुरू करते हैं दोस्तों इस बार जो SSC MTS के फार्म अपलाई हुए है वो लगभग 45 लाख के आसपास हैं यानि कितना फार्म अपलाई हुआ 45 लाख के आसपास यानि हम कह सकते हैं दोस्तों कि अगर अपना सेट देखें कि 12,530 टोटल सेट है जिस पर 45 लाख के आसपास कंडिडेट हैं तो पर सेट यानि एक सेट पर लगभग दोस्तों 350 अब हैं एक सेट पर 350 अब्धिरति के आसपास दोस्तों इस एकजाम में फाइट करने वाले हैं अब सेशन वन दोस्तों थोड़ा सा एकजाम के प्रोसेस को समझ लेते हैं ताकि एक कटाफ हम लोग निकाल सकें सेजन सेशन वन जो हमारा होगा दोस्तों वो क्वालिफाइंग एक सेशन वन को क्वालिफाइंग करने के लिए इसमें निकेटिव मार्किंग है तो यहां पर दोस्तों आप लोगों की कटाफ नहीं देखी जाएगी कटाफ हम लोगों का देखा जाएगा सेशन टू का जिसके एक मेरिट लिस्ट बनेगी जिसके द्वारा हम लोगों को दोस् तो क्योंकि कटाब यहीं से आपका निकलेगा तोटल कितने प्रस्ण होंगे तो 50 प्रस्ण होंगे और अंक होगा एक सो पचास का यानि पर कॉश्चन आपके तीन अंकों के होगे यह चीज आप समझे तोटल प्रस्ण कितने होंगे 50 यह 150 अंक का होगा और इसमें लिया जाएगा अब चले दोस्तों हम लोग कटाप को समझना शुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग प्रिबियस एर के कटाप को देखेंगे तो दोस्तों प्रिबियस एर में टोटल वेकेंसी कितनी थी ये 2021 की बात हो रही दोस्तों तो 7301 कितना 7301 जिसमें टोटल फार्म लगभग कम हैं उसके पार दोस्तों टोटल फार्म जो अपलाई हुए हैं वो कितने हैं 40 लाग के आसपास अपलाई हुए थे पीबियस एर में यानि टोटल वेकेंसी 7301 थी और इस बार दोस्तों 12000 पलस हैं और पिछली बार दोस्तों जो टोटल फार्म अपलाई हुए थ थे वो चालिस लाग पास्पास थे जिसमें 1 सीट पर लगभाख पांसो चालिस अभ्यरति थे कितने 540 दोस्तों नकवर दोस्तों डाभल ऐस चीज आप od say ंग दोस्तों कतनल दोस्तों कोश्चन पर उस्टेट वासं कता यहां हम लोग देख रहे है क्योंकि दूस्तों इस का कटाफ दिया जाएगा वो इस्टेट wise दूस्तों जारी किया जाएगा भिहार राज का हम लोग सबसे पहले देख रहे हैं दूस्तों दो हजार 21 का कटाफ आईए. SSC, MTS दूस्तों 28 से 25 और 28 से 24 दोनों मान के हम लोग 86 गया था यह है दोस्तों 2021 बिहार राज का SSC MTS का कटाफ अब हम लोग दोस्तों यहाँ पे उत्तर परदेश का देखेंगे उत्तर परदेश का देखें दोस्तों जो कटाफ गया था पिछली बाब वो है दोस्तों जेनरल का 96 OBC का भी लगभग 96 EWS का 94 SC का दोस्तों 88 और ST का ग 46 दूस्तों मानते हैं कि 96 गया था पर Q3र नंबर का है दूस्तों तो लग भग कितने Q2 बत्रित कोस्ट यहाँ पे सही हो रहे हैं उनको मिल्atif दूस्तों 96 यानि 150 में 32 सन यह आप समझने का प्यश्क करिए 2021 का है दोस्तो ये टू मार्किंग को हटा के तो दोस्तों उन लोगों को दोस्तों यहाँ पर कटाफ में यानि कि सेलेक्शन में आए हुए हैं अब कटाफ 2030 को देखें दोस्तों इसको ध्यान करके तो लगभाग इस बार हो सकता है पिछली बार आप लोग देखे लें दोस्तों प्रीबियस 38 से 40 हम लोग कह सकते हैं लगभाग 40 कह लिजिए पलस नहीं हो सकता दोस्तों यानि 50 में अगर 40 कोश्चन दोस्तों जंडल और 20 के सही हो रहे हैं तो उन्हें दोस्तों SSC MTS में पूरा की पूरी संभावन है दोस्तों कि सेलेक्शन में वो आ सकते हैं EWS की यही पर देखें द लगभाग 40 और 20 मान भी 35 मान सकते हैं EWS की अगर इतने कोश्चन सही हो रहे हैं तो लगभाग दूस्तों ये लोग सेफीश कोमें हम ममान सकते हैं कि इनका सेफीश कोर माना जा सकता है और दोस्तों eles अनुवानित, जो एक basic हम लोगों ने अच्छे से analysis किया, कि अगर इतने cut-up, इतने इनके questions सही हो रहे हैं, तो ये दोस्तों safe score में आ सकते हैं, तो चले दोस्तों, फिर कोई नए update हम लोगों लेकर आएंगे, तो उस पर भी बात करेंगे, thanks for watching.